Hare krishna, जय जय श्री राधे, जय गौर निताई। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि श्रीमती alakshmidevi kaun है और उनकी क्या पोजीशन है और उनका संबंध क्या है मैया लक्ष्मी के साथ। तो सर्वप्रथम हमें ये जानना होगा, जिस प्रकार श्रीमन नारायण समय समय पर अवतार लेते हैं, उस प्रकार ही उनकी शक्ति माता महालक्ष्मी भी समय समय पर अवतार लेती है। तो एक तो है आदि लक्ष्मी, जो पंच प्रकृतियों में से एक हैं। पंच प्रकृति हैं गणेश जननी दुर्गा, radha, लक्ष्मी, सावित्री और सरस्वती। ये पांच ही मूल प्रकृति हैं, इनसे ही ये संसार प्रकट होता है। तो यही आदि लक्ष्मी, जिनको हम महालक्ष्मी कहते हैं, वैकुंठ में वैकुंठ में वास करती हैं। वैकुंठ में वास करती हैं और यही श्री, भू, नील और विरजा के रूप में समय समय पर अलग-अलग अवसरों पर अवतार लेती हैं। तो एक बार इन्होंने अवतार लिया एक ऋषि के यहाँ। ऋषि के यहाँ अवतार लिया तो इनके दो भाई और एक बहन और थी। भाई थे धाता और विधाता और बहन थी ज्येष्ठा, जिसको alakshmi भी कहते हैं। तो क्या हुआ, लक्ष्मी मैया का विवाह तो हो गया श्रीमन नारायण के साथ, और जो ज्येष्ठा का विवाह था वो एक और ऋषि दुस्साहसा नाम के ऋषि के साथ हो गया। अब क्या हुआ, जो ज्येष्ठा थी वो हमेशा लक्ष्मी मैया से ईर्ष्या करती ही रहती थी कि इसका विवाह तो नारायण से हो गया और मेरा विवाह किसी इस ऐसे ऋषि मुनि से करवा दिया। तो क्या हुआ, एक बार उनके पतिदेव ने सोचा चलो इनको घुमाने के लिए लेके चलते हैं। तो ज्येष्ठा को साथ में लिया, घुमाने के लिए लेके चले। रास्ते में एक मंदिर पड़ा, मंदिर में से घंटों की आवाज़ आ रही थी। तो ये ज्येष्ठा अपने कानों पर हाथ रख के भागी। आगे एक वेदशाला आई, वहाँ वेद पाठ हो रहे थे, यज्ञ हो रहे थे, तो वहाँ से भी यह भागी। कहीं भक्त लोग कीर्तन कर रहे थे, वहाँ से भी यह भागी। तो अब इन्होंने सोचा कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो ये अपनी पत्नी को लेके मार्कंडे मुनि महाराज के पास गए। और मार्कंडे जी जप कर रहे थे, तो ये बेचारी डर के मारे अंदर नहीं आई, कुटिया में बाहर ही रुक गई एक पीपल के पेड़ के नीचे। पीपल के पेड़ के नीचे रुकी और ये अंदर बात करने लगे मार्कंडे मुनि से कि ऐसा ऐसा क्यों है। तो मार्कंडे ने बताया कि ये ज्येष्ठा है, अपवित्रता है, ये वहाँ नहीं आ सकती जहाँ पे भगवान का संकीर्तन यज्ञ जप हो रहा होगा। यहाँ ये बात चल ही रही थी, वहाँ बेचारी लक्ष्मी मैया को लगा कि मेरी बहन तो बड़ी दुखी है, तो लग, और इतने समय से उसने भोजन भी नहीं करा। तो लक्ष्मी मैया उसके लिए एक लड्डू लेके आई और लड्डू लेके आई, उसको दिया, तो फिर ज्येष्ठा ने उसे फेंक दिया। फेंक दिया तो नारायण ने बोला कि अरे तू इस पे दया क्यों दिखा रही है, ये तो खुद में ही घमंड में बैठी है। तो ज्येष्ठा का तब से भोजन क्या बना दिया, ज्येष्ठा का भोजन बना दिया काली कमाई, जो काला धन होता है वो ज्येष्ठा खाती है। तो अब ज्येष्ठा से बचने का उपाय क्या है, तो ज्येष्ठा से बचने का उपाय केवल एक है, घर के द्वार पे श्रीमन नारायण लिखा हो, ठाकुर जी का नाम लिखा हो, गणपति का चित्र लगा हो, शुभ लाभ लिखा हो, स्वस्तिक बने हो, भगवान के चरण चिन्ह बने हो, घर में कीर्तन होता हो, अगर सुबह संध्या शाम पे पूजा हवन आदि होता है तो ज्येष्ठा कभी भी घर में प्रवेश नहीं करेगी। नींबू मिर्ची लगाने की ज़रूरत नहीं है।
vushnupuran में नींबू मिर्ची का संदेश आया, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है, नींबू मिर्ची एक टेम्परेरी इलाज है, वो परमानेंट इलाज नहीं है, उससे कुछ नहीं होने वाला। उससे अगर बचना है तो उसका केवल एक ही इलाज है, भगवान नाम। तो ज्येष्ठा पीपल के पेड़ में वास करती है, उनके पति दुस्साहसा है, नारायण नहीं। हाँ, लेकिन नारायण ने उन्हें वरदान दिया है कि रात्रि के समय वो ज़रूर उसके साथ वास करेंगे पीपल के पेड़ में, इसलिए रात के समय पे ज्येष्ठा का वास होता है। इसलिए कहते हैं कि रात के समय पीपल की पूजा नहीं होनी चाहिए, ना पीपल के पेड़ पे जाना चाहिए। Hare krishna, जय जय श्री राधे श्याम।